vlog में भी। तो मेरा पिछला vlog आप लोगों ने नहीं देखा तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स आ गया हमारा केक, और केक मैंने नहीं मंगाया, पर आके बैठे थे। मुझे आते हुए छः साढ़े छः हो गए थे, लेट हो गई थी क्योंकि मैंने बीच में अपनी दोस्त को ड्रॉप chinese खाने का। chinese मुझे बहुत ज़्यादा टेस्टी अच्छा नहीं चल रहा था, बहुत ही कोई ना सैंडल कोई पंपीज ना वो ढूंढ रही थी। तो खैर यहाँ पर मैं आई हूँ के किया, फिर उसके बाद मैंने ऑलरेडी पहले की डली हुई भी है, लेकिन साथ ही साथ इसकी तैयारी chinese की सब्जी। अस्सलाम वालेकुम and welcome again in a new vlog. नए vlog में, नए वीडियो में और नए दिन में आपके खुश आमदीद। मेरे चैनल पर भी अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में अच्छे से मज़ेदार से कमेंट्स भी कर दिया करो और वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना है, अभी लाइक कर दो सबसे पहले। खैर ये है सुबह ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे का टाइम और मैंने जो है ना अभी नीचे वाला पोर्शन था, मेरी मम्मा अभी वेजी वेजीज लेने गई थी क्योंकि मेरा आज बहुत ज़्यादा दिल कर रहा था chinese खाने का। chinese मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, चाहे ड्राई चिली चिकन हो गया, chinese राइस वगैरह कुछ भी इस तरह का ना। तो मम्मा गई थी वेजीज लेने और मैं आई थी नीचे वाले पोर्शन में। इसके आज sofa cover जो है ना वो धुलवाने के लिए, वॉश होने के लिए दिए थे। तो इसमें जो है ना मेरी मम्मा ने कहा कि कोई चादर वो जो टेम्प्रेरी यानी कि जब तक कवर्स ड्राई होंगे तो, क्योंकि ये नीचे वाला पोर्शन यूज़ नहीं होता, इसके कवर सिर्फ एक ही बना हुआ है, तो जब तक के लिए टेम्प्रेरी तौर पर बिछाना था तो मैंने वो जो बेड की चादर होती है वो निकाल के लाकर और इस सोफे पर <laughs> बिछाई ताकि जो है ना ये इस पर कोई दाग शाग ना पड़े, ये गंदा ना हो, क्योंकि हमने अभी इधर बैठना था, बंदा कोई खाने की चीज़ निकालता है या कुछ भी तो वो दाग पड़ जाती है, तो नई चीज़ गंदी हो जाती है। खैर यहाँ पर फिर अच्छा मैंने ये वाला सारी चीज़ें सेट करके इसको फिट फाट करके मैंने जो है ना आपको अभी दिखाई थी टैबलेट्स मल्टीविटामिन्स, वो मैं अभी लूँगी क्योंकि अभी अभी मैंने नाश्ता किया था। वैसे ये वाली न्यूट्रीवार मल्टीविटामिन्स ना purely for skin, hair and nails के लिए हैं। बाल, स्किन और नाखूनों में ना बहुत अच्छा फ़र्क नज़र आता है, स्पेशली जिनको फंगस नेल का प्रॉब्लम होता है ना उनको तो ये मल्टीविटामिन्स बहुत अच्छी, बल्कि मेरी बहन को ये फंगस नेल का प्रॉब्लम था तो उसको इसलिए डॉक्टर ने ना ये वाली रिकमेंड की थी। तो मैं भी ये स्किन और हेयर की वजह से लेती हूँ ये, और वैसे ये खाने के बीच में लेना ज़्यादा और भी ज़्यादा इसका अच्छे इफ़ेक्टिव होती है अगर खाने के दरमियान में लो, लेकिन मैंने नाश्ता कर लिया था तो मैंने अब भी ले लिए। ये हमने कूटा लहसुन क्योंकि बनाना है अभी हमने chinese राइस, तो उसके लिए मैंने प्रेप की है। साथ ही मैंने aalu bukhare का जूस, मैंने नहीं बल्कि मेरी बहन ने बनाया था, वो पिया है। aalu bukhare का जूस गर्मियों में बहुत बेस्ट होता है। वेजिटेबल मम्मा लेकर आई थी ना तो उसके साथ ही aalu bukhara भी ले आई थी क्योंकि aalu bukhare के जूस में ना आयरन बहुत होता है, तो aalu bukhare का जूस और आड़ू का जूस अभी गर्मियाँ चल रही हैं ना तो आप ज़रूर पिया करें। और फिर अभी ये शाम के पाँच नहीं छः सॉरी बज रहे हैं और मैंने की है साथ ही साथ इसकी तैयारी chinese की। सब्जियां मैंने कटवा ली थी अपने बहनों से और चिकन का चेस्ट भी सुबह ही निकाल के मम्मा ने डी डिफ्रॉस्ट कर लिया था। डी डी मैं तोतली हो गई हूँ आज <laughs> मजाक कर रही हूँ। फिर मैंने जो है इसको बोनलेस, इसको मैंने जूलियन कट किया है और अब।
ये मैंने बनाने कर दिए थे चाइनीज़ राइस। पूरी डिटेल रेसिपी मैंने आपको नहीं दिखाई क्योंकि डिटेल रेसिपी मेरे चैनल पर ऑलरेडी पहले की डली हुई भी है, लेकिन ये बहुत बहुत मज़े के बने थे। ये वाली बस मैंने चिकन को भून शून के सॉसेज में और उसके बाद डाल दिए हैं ये चावल और यहाँ पर हमारे चाइनीज़ राइस हो गए तैयार। फिर उसके बाद अच्छा अभी मैंने खाना नहीं खाया था क्योंकि मैंने कहा मैं पहले शॉवर ले लूँ और लेकिन फिर शॉवर लेने से पहले ही मैंने कहा कि कल जाने के लिए, क्योंकि कल मेरा एक get together था तो उसके लिए मैंने थोड़ी सी जो ड्रेस वगैरह प्रेस करना था वो और फिर साथ में मैंने ये जो आ, मैंने कहा शूज़ या सैंडल कोई पंपीज़ ना वो ढूंढ रही थी। तो वैसे ऐसे मुझे ड्रॉ में मुश्किल बहुत होती है क्योंकि ये सारे डब्बे जो मुझे जूता चाहिए होता है ना पहले सारे बॉक्सेस निकालो फिर उसके बाद उनमें सर्च करो फिर उसके बाद वापस जगह पर रखो। तो ये वाली चीज़ मुश्किल है काफ़ी लेकिन खैर अभी मुझे ये चाहिए थे तो फिर मैंने कहा शॉवर लेने से पहले मैं अपने अपनी चीज़ें ढूंढनी है सामान वामान रेडी किया है। फिर उसके बाद मैंने लेना है शॉवर और उसके बाद मैं खाऊंगी खाना। बस खाना रेडी हो गया था क्योंकि खाना मैंने जल्दी बना दिया था तो फिर ना खाना हमने जल्दी ही खा लिया था। अभी देखें आपको दिख रहा भी होगा अभी ज़रा मगरिब की अजान मतलब ख़त्म हुई है ना। तो खैर फिर उसके बाद ये है नेक्स्ट डे जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मेरा get together था। अच्छा ये मैंने पिछली वीडियो में भी ना बताया था, पिछले व्लॉग में भी। तो मेरा पिछला व्लॉग आप लोगों ने नहीं देखा तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वो भी देख लेना। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करो, अच्छे से कॉमेंट्स भी किया करो, क्योंकि आप लोग जब कॉमेंट्स अच्छे करते हो, चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो ना काम और भी ज़्यादा बंदे का अच्छा होने लग जाता है, मतलब काम में दिल लगने लग जाता है। खैर यहाँ पर मैं आई हूँ के एफ सी। के एफ सी का ब्रोस्ट मेरा फेव फेवरेट है, मतलब उसका आहा बहुत ही जूसी होता है। खैर यहाँ पर जो है ना हमने, क्योंकि मेरी एक फ्रेंड थी उसको देनी थी पार्टी, और हम लोगों ने खैर इधर गर्मी इतनी हो रही है के एफ सी का भी, हालांकि एसी तो अच्छा चलना चाहिए बट एसी अच्छा नहीं चल रहा था, बहुत ही कोई ना कबाड़ एसी चल रहा था। हमने एक जगह बैठे हैं, फिर एक जगह वो चेंज किए, फिर दूसरी टेबल पर आके बैठे हैं। खैर ये आ गया हमारा केक, और केक मैंने नहीं मंगाया था, केक हमारे साथ मेरे साथ जो थे ना लोग उन्हीं में से किसी ने ना मतलब ऑर्डर करके और केक अरेंज किया था। केक बड़ा मज़े का था, बहुत ज़्यादा फ्रेश और अच्छा था बहुत ही। और ये हमारा गया खाना, हालांकि गर्मी इस वक्त सत्यानाश करने वाली पड़ रही थी <laughs> हालांकि अंदर एसी लगा हुआ था लेकिन वो इतना खास चिल नहीं था। खैर फिर जब अच्छा बंदे को खाना मिल जाए ना तो सब कुछ सेट हो ही जाता है। मेन्यू में था हमारा राइस एंड स्पाइस, बहुत मज़े के, और बाकी क्रंच बर्गर, ब्रोस्ट और क्या था, हाँ फ्राइज। बस खाना शाना खा के मैंने निकलना था घर के लिए, क्योंकि वहाँ से मैंने ना अपनी फ्रेंड को ड्रॉप करते हुए जाना था।
Oh my God, हो जाए।
ये मैंने सात पार्सल करवा लिया था मैंने और मेरी फ्रेंड ने ना अपना, क्योंकि हम लोगों ने जैसे क्रंच बर्गर तो हमने खोला ही नहीं, क्योंकि already broast rice and spice और वो जो फ्राइज़ थे ना वो खाकर और फिर कोल्ड ड्रिंक्स भी होती हैं तो बहुत हैवी और फुल हो गए थे, तो फिर हमने ये पार्सल करवा लिया था।
Yes, reached home.
और बाकी बस यहाँ पर अब मैं छः, आज मुझे आते हुए छः साढ़े छः हो गए थे, लेट हो गई थी क्योंकि मैंने बीच में अपनी दोस्त को ड्रॉप करना था, उसकी गाड़ी का कोई प्रॉब्लम हो गया था। और अब मैं फ्रेश होंगी, चाय पीऊँगी, व्लॉग का भी यहाँ पर एंड करूँगी और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। होप्स हो कि आपको व्लॉग अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक भी कर लेना, नहीं अच्छा लगा तो हम नेक्स्ट टाइम और अच्छे ट्राई करेंगे। अ, दुआओं में याद रखना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़।